कभी कभी ना इंसान समझ ही नहीं पाते हैं कि उनके लिए क्या क्या किया गया है। उसका सिला ऐसे दिया कि दुख सहे, सबर किया, उसका सिला ऐसे दिया, सवाल नहीं किये, इस बात पर सवाल हो गए और आप चुप रहें, इस बात पर बवाल हो गए है। और कोरे कागज साथ था किरदार मेरा, कोरे कागज साथ था किरदार मेरा, जिसको जैसा ठीक लगा, उसने वेसा लिख दिया। खुद पर खर्चनी है मुझे अब जिन्दगी मेरी, और उसे तो बहुत उधार कर लिए, और बहुत दिया वक्त लोगों को, अब हमने भी खुद में कुछ सुधार कर लिए। कभी-कभी कुछ रिस्तों को बनाने के लिए आप बहुत efforts लगाते हो, कि यार ये रिस्ता बन जाए, इस रिस्ते को में बचा पाऊं, लेकिन फिर भी वो रिस्ता नहीं रह पाता है, कुछ रिस्ते हमारे जीवन में ऐसे होते हैं, कि जो बन जाते हैं, मतलब आप उसको हो गए, और राख से बने रिस्ते शाख हो गए, कुछ चीजे होती है कि छोटी सी होती है, लेकिन उसका असर जो होता है, बहुत बड़ा हो जाता है, और कुछ रिस्ते ऐसे होते हैं, कि जो बच्पन में आपके लिए कुछ और थे, और आगे चलकर आपके लिए कुछ और ह तो तब लिखा था कि किसे कहानियों में बदल गए, बच्पन के वो रिस्ते जवानियों में बदल गए. जिन्दगी के कुछ राज छुपाएं नहीं जाते मुझसे, ये इहसानों तले ड़े रिस्ते निभाएं नहीं जाते मुझसे. और सबका अच्छा सोचा फिर भी बुरे ही रहे, किसी का ख्वाब थे शायद, इसलिए अदोरे ही रहे और ख्वाब कुछ और थे मेरे, मुझे कुछ और परोसा गया, जो गना किये ही नहीं थे मैंने, मुझे उनके लिए भी कोसा गया और जाने कितने गमों पर मीर हुए हैं, तब जाकर इतने गम भीर हुए हैं और उजालो के शोक लिए अंधेरों में जी रहे हैं और अपनों से खोफ लिए गेरों में जी रहे हैं और हमें रोता छोड़ वो हस्ते रहे गए, हमने बेकदरों की कदर की और कदरदान तरस्ते रहे गए एक आखरी उसके बाद मैं अपने जगल हूँगी कि जैसी गुजर रही है वैसी गुजार रहे हैं कोई क्या जान पाएगा हम कितनी बातों के लिए मन मार रहे हैं अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें